ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आलमी सतह पर भारत विरोधी माहौल में इजाफा, भारत की ज़िल्लत में भी इजाफा। भले ही भारत अपने आप को विश्वगुरु कह रहा हो,अमेरिकी सदर ट्रम्प की आव भगत से अपने आप को ताकतवर समझ रहा हो, पर सच्चाई यही है कि भारत विश्वगुरु तो दूर की बात, अब बांग्लादेश भी हमसे आगे निकलता नजर आ रहा है। छोटे छोटे मुल्क भी मईशत के मैदान में भारत को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। भारत के प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने एक तरफ से बड़े बड़े घोटालों के जरिए विजय माल्या हो, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी को अरबों खरबों के घोटाले कर विदेशों को भगाया, रेल हवाई जहाज से लेके बैंक को तक को बेच दिया गया, यहाँ तक कि तारीखी मकामात का भी सौदा किया गया। देश की जनता को धर्म मजहब राम मंदिर हिंदुत्व का लॉलीपॉप दिया जाता है, जिसे आज भी चूसती नजर आ रही है। मोदी खुद और इनके अक्सर कायद तशद्दुद वाले बयानात देते रहते हैं ताकि देश में हमेशा हिंदू मुसलम मुस्लिम वाला माहौल बना रहे। पर इसे आखिर हम क्या हासिल कर रहे हैं? मुसलमानों के खिलाफ माहौल बनाकर कुछ सालों तक इख्तदार की कुर्सी पर तो बैठ सकते हैं, फिर उसके लिए कई बेगुनाहों का खून ही क्यों ना बहाना पड़े। पर क्या जुल्म, बर्बरियत और धोखे से हासिल इख्तदार इस देश में अमन, इत्मीनान, भाईचारा, सुकून को कायम रख सकता है? अगर मान भी लिया जाए कि मुसलमानों और दलितों को तकलीफ देकर इनके खून की होली खेलकर हासिल इख्तदार देश को तरक्की की राह पर आगे बढ़ पाएगा? कितने फीसद अकलियतों को परेशान कर क्या अक्सरियत समाज तरक्की कर पाएगा? आज दिल्ली जल गई, क्या वाकई वहां के तमाम गैर मुस्लिम बहुत खुश हैं? मुसलमानों को बड़ा नुकसान हुआ? नहीं, क्योंकि भारत की मिट्टी में यह तासीर है, इसकी खासियत है कि कभी फिरका परस्ती को यह मिट्टी कबूल नहीं करती। वक्ती तौर पर हमें ऐसा लगेगा कि नफरत के शोलों में कमल खिल रहा हो, पर ऐसा नहीं है। आज देश का हर शख्स परेशान है क्योंकि इसका कारोबार रोजगार चला गया है। हर रोज एक नई बुरी खबर मोदी हुकूमत में सुनने को मिल रही है। नए नए कानून जिसकी कोई जरूरत नहीं नाफिज किए जा रहे हैं। अर्थव्यवस्था, मईशत की हालत तो बताने के लायक भी नहीं है। यकीन मानिए, सिवाय अंधभक्तों के आपको हर कोई परेशान नजर आएगा। अंधभक्त खुश इसलिए है क्योंकि वो अंधे हैं, हकीकत देख नहीं पाते। 2014 से इसे धर्म की पट्टी आंखों पर बांधी हुई है और उसे यही इत्मीनान दिलाया जा रहा है कि 2024 में तुम्हारा राष्ट्र बनेगा। फिर उसके लिए दिल्ली जैसे कितने ही फसादात हो, पर जिस तरह विदेशों में भारत की बदनामी हो रही है, इसे देखते हुए कुछ इल्मी दानिश्वर विचारवंत अब बोलने पर भी मजबूर हो रहे हैं। निर्मला सीतारमन भारत की अर्थव्यवस्था पर कितने भी किस्से कहानी सुनाए, सच्चाई यही है कि भारत की मईशत डूब चुकी है। विदेशों में भारत के खिलाफ एहतजाज किए जा रहे हैं।
सी ए एन आर सी के बाद दिल्ली फसादात पर भी आलमी सतह पर भारत को तंबी दी जा रही है। अब तक शहरियती तरमीम कानून सी ए और दिल्ली फसाद पर ईरान, ब्रिटेन, तुर्की, पाकिस्तान, मलेशिया, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, अमेरिकी agency United States Commission on International Religious Freedom, Organisation of Islamic Cooperation और United Nation Human Right Commission बयान जारी कर चुके हैं। ईरान भारत दोस्ताना काफ़ी पुराना रहा है और अक्सर भारत के खिलाफ कुछ कहने से अक्सर हमेशा ईरान बसता रहा है, पर अमरीकी के जानिब से पाबंदियां लगाने के बाद रिश्ते मुतासर हुए हैं। ईरान के सबसे आला मजहबी रहनुमा आयतुल्लाह अली खोमेनी ने दिल्ली में मुस्लिम कश फसादात की मजम्मत करते हुए मोदी सरकार की मुसलमानों के मद्देनज़र रवैये पर सवाल उठाए। उन्होंने ट्वीट किया कि भारत में मुसलमानों के कत्लेआम पर दुनिया भर के मुसलमानों का दिल दुखी है। भारत सरकार को कट्टर हिंदुओं और उनकी पार्टियों को रोकना चाहिए। उन्होंने इशारा भी दिया कि अगर भारत इस्लामी दुनिया की ओर से अलग थलग होने से बचना चाहता है तो उसे मुसलमानों के कत्लेआम को रोकना होगा। ब्रिटेन ने भी भारत की राजधानी में हुए फसादात पर एतराज़ात जताए हैं। हुकूमत की जानिब से कहा गया कि पुलिस रवैये पर सवालात उठाए गए, सैकड़ों वीडियोस वायरल हुए जिसमें पुलिस कार्रवाई तशवीशनाक दिखाई देती है। आलमी सतह पर इससे पहले इतनी भारत की मुखालफत का माहौल कभी देखने में नहीं रहा, पर DEHLI FASAD और इससे पहले एनआरसी सीएए के विरोध में आवाज़ बुलंद होती नजर आ रही है। ना सिर्फ भारत के मुसलमान बल्कि विदेशों में भी कश्मीर में 370 हटाने या ट्रिपल तलाक या फिर राम मंदिर का फैसला सभी पर इत्मीनान न होने पर भी खामोशी अख्तियार किए हुए थे। पर सीएए का विरोध, शाहीन बाग की तहरीक और DEHLI FASAD ने मोदी सरकार के मुंह पर काली पोंख दी है। शाहीन बाग की तहरीक इस कदर कामयाब रही कि विदेशों में भी शाहीन बाग जिंदाबाद के नारे लगाए गए, इसकी हिमायत में नारे लगाए गए। ख़ास तौर से महिला दिवस के मौके पर शाहीन बाग की खवातीन जामिया, जेएनयू और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के तलबाओं का जिक्र ना सिर्फ भारत में बल्कि पूरी दुनिया में किया जा रहा है। लिहाजा दिन ब दिन भारत की गिरती साख, बदनामी, जिल्लत, रुसवाई को रोकना है तो मोदी सरकार की गलत पॉलिसियों का और सांप्रदायिकता की राजनीति सियासत को बंद करना होगा, वरना भारत देश विश्वगुरु तो दूर की बात, अपना वजूद बचाने में ही नाकाम हो जाएगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।